देश की एक और दिग्गज और बड़ी कंपनी कर्ज के बोझ और वित्तीय संकट में फंस गई है। शुक्रवार को Essel समूह के Zee एंटरटेनमेंट, डिश टीवी और Essel प्रोपैक के शेयरों में भारी गिरावट आई। ये गिरावट काफी चौंकाने वाली है। समूह के Chairman सुभाष चंद्रा ने खुद इसकी पुष्टि की और अपनी गलतियों के लिए माफी मांगी। उन्होंने इसके लिए बुनियादी ढांचा क्षेत्र पर आक्रामक तरीके से दांव लगाने और वीडियोकॉन का D2H कारोबार खरीदने के निर्णय को जिम्मेदार बताया। उन्होंने कर्जदाताओं से खेद प्रकट करते हुए कहा कि कुछ नकारात्मक ताकतें उन्हें Zee एंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेज की हिस्सेदारी की बिक्री के जरिए पूंजी जुटाने के प्रयासों को बाधा पैदा करने की कोशिश कर रही है। चंद्रा ने यह तथ्य ऐसे समय स्वीकार किया है जबकि Zee का शेयर शुक्रवार को ही छब्बीस दशमलव चार तीन प्रतिशत टूटकर तीन सौ उन्नीस दशमलव तीन पाँच रह गया। वहीं समूह की अन्य कंपनियां डिश टीवी का शेयर भी बत्तीस दशमलव सात चार प्रतिशत गिरकर बाईस दशमलव छह जीरो पर आ गया। चंद्रा ने खुले पत्र में कर्ज की जानकारी देने से बचते हुए कहा कि I L and F S संकट के बाद से मुश्किलें बढ़ गई हैं। उन्होंने अपनी कुछ गलतियों को स्वीकार करते हुए कहा कि इसके लिए सिर्फ Essel इंफ्रा को ही 4000 से लेकर 5000 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। दोस्तों, Zee के शेयरों में एक गिरावट उस मीडिया रिपोर्ट के बाद आई जिसमें दावा किया गया था कि सरकारी संस्था Serious Fraud Investigation Office Nityank Infra Power company की जांच कर रही है, जिसने 8 नवंबर 2016 को की गई नोटबंदी के तुरंत बाद 3000 करोड़ रुपए जमा कराए थे। रिपोर्ट में दावा किया गया था कि Nityank Infrapower और एक कथित सेल कंपनी ने वित्तीय लेन देन किए, जिसमें सुभाष चंद्र की अगुवाई वाले Essel समूह से 2005 से लेकर 2017 के बीच जुड़ी कुछ कंपनियां भी शामिल थी। मीडिया रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया था कि Nityank ने इसके अलावा साल 2016 के नवंबर में वीडियोकॉन और Essel समूह के बीच हुए सौदे में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। 18 दिसंबर को ईडी की रिपोर्ट में भी कुछ तथ्य सामने आए थे। हालांकि Essel पैक और Zee ने बयान जारी कर कहा कि Nityank ग्रुप से Essel Group का संबंध नहीं है। चंद्रा ने अपने ओपन लेटर में Nityank मामले पर कुछ नहीं कहा। हालांकि चंद्रा ने कर्जदाताओं से माफी मांगी और उन्हें भरोसा भी दिलाया। चंद्रा ने कहा, मैं बैंकरों, एनबीएफसी और म्यूचुअल फंड से माफी मांगने को बाध्य हूं, क्योंकि मेरा मानना है कि मैं आप लोगों की उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा हूं। उन्होंने किसी देनदारी की चूक की जानकारी दिए बिना कर्जदाताओं से अनुरोध किया कि वे Zee एंटरटेनमेंट की हिस्सेदारी की बिक्री तक धैर्य रखें। चंद्रा ने कहा कि बिक्री के बाद हम सारा बकाया चुकाने में सक्षम हो जाएंगे, लेकिन यदि कर्जदाता हड़बड़ी करेंगे तो उन्हें भी और हमें भी दोनों को नुकसान होगा। उन्होंने दावा किया कि वह एक भी रुपया बचाना नहीं चाहते हैं। उनका कहना था कि किसी भी प्रवर्तक ने अपनी सबसे शानदार कंपनी को बेचने की पहल अब तक नहीं की, लेकिन वह कर रहे हैं। चंद्रा ने दावा किया कि उन्होंने हाल ही में London में कई बैठकें की हैं और इसमें उन्हें सफलता भी मिली है। उन्होंने कंपनी के शेयरों में छब्बीस दशमलव चार।
तीन प्रतिशत की टूट का जिक्र करते हुए कहा कि यह बिक्री को रोकने की कोशिश है। उन्होंने कहा कि अधिकांश बुनियादी ढांचा कंपनियों की तरह हमने भी कुछ गलत दांव आजमाए। सामान्यतः ढांचागत क्षेत्र की कंपनियां ऐसी स्थिति में हाथ खड़े कर देती हैं और कर्ज देने वालों को एनपीए के साथ छोड़ देती हैं, लेकिन हमारे मामले में किसी स्थिति से नहीं भागने की हमारी जिद नहीं हमें 4000 से लेकर 5000 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाया है। और इसके कुछ ही घंटे पहले जी समूह के बाजार पूंजीकरण यानी market कैपिटल में 14000 करोड़ रुपए की भारी गिरावट दर्ज की गई। Zee Entertainment एंटरप्राइज के शेयरों में नेशनल stock एक्सचेंज पर करीब इकतीस फीसदी की गिरावट आई और यह दो सौ निन्यानवे दशमलव नौ दो पर बंद हुआ। यह साल उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद से किसी भी एक दिन में कंपनी के शेयरों में हुई सबसे बड़ी गिरावट थी। अब दोस्तों हम बताते हैं कि Zee Group पर कितना कर्ज है। जी समूह की कंपनियों पर म्यूचुअल फंड और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों का करीब बारह हजार करोड़ रुपए का कर्ज है, जिसमें से सात हजार करोड़ रुपए एमएफ कर्ज और पांच हजार करोड़ रुपए एनबीएफसी का कर्ज है। इसके कारण देश में एक और I L and F S संकट का खतरा पैदा हो गया है। बताया जा रहा है कि एमएफ कर्ज जोखिम पूरी तरह से जी के प्रमोटरों के स्तर का है। इसमें से बिरला एएफ से उनतीस सौ करोड़ रुपए, एचडीएफसी से एक हजार करोड़ रुपए और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल से साढ़े सत्रह सौ करोड़ रुपए का कर्ज लिया गया है, जिसके फंसने का संकट है। वहीं एनबीएफसी के मोर्चे पर माना जा रहा है कि एनबीएफसी लिमिटेड और एल एंड टी फाइनेंस का कर्ज फंसेगा। दोस्तों बाजार विश्लेषकों का कहना है कि चूंकि यह सप्ताहांत है और शेयर बाजार अब सोमवार को खुलेगा, लिहाजा जी समूह के सभी शेयर सोमवार को औंधे मुंह गिर सकते हैं, क्योंकि एमएफ कर्ज सुरक्षित नहीं होते हैं। जी समूह के प्रमोटर सुभाष चंद्रा हरियाणा से राज्यसभा सांसद है और उनका आरएसएस और बीजेपी के साथ गहरा जुड़ाव है। देश अभी तक I L and F S संकट से ही नहीं उभर पाया था, तब तक इस तरह का दूसरा बड़ा संकट भारतीय वित्तीय प्रणाली के लिए झटका देने वाला है। दोस्तों Special Khabar देश दुनिया की ताजा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है, इसलिए अपडेट न्यूज के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।